नमस्कार दोस्तों, welcome to study news. Geography with mapping में आपका स्वागत है। आज हम लोग चैप्टर टू पढ़ेंगे, physical regions of India. मतलब हम लोग इस वीडियो में भारत के भौतिक प्रदेशों के बारे में जानकारी लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो भारत के भौतिक प्रदेशों को चार भागों में बांटा गया है। उत्तर पर्वतीय प्रदेश, विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, तटीय मैदान और द्वीपीय समूह। ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये चारों भौतिक प्रदेश भारत के एकमात्र राज्य पश्चिम बंगाल में निहित है। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं ये चारों ही भौतिक प्रदेश। यहाँ पर ये उत्तर पर्वतीय प्रदेश और ये विशाल मैदान और यहाँ से ये प्रायद्वीपीय पठार और ये तटीय मैदान और द्वीप समूह मौजूद हैं। अब बात करते हैं उत्तर पर्वतीय प्रदेशों के बारे में। तो आज जहाँ उत्तर पर्वतीय प्रदेश है वहाँ कभी टेथिस सागर हुआ करता था। आज से लगभग सात करोड़ वर्ष पूर्व Tertiary युग में Eurasia plate और भारतीय प्लेट का टेथिस सागर पर पड़ने वाले दबाव के कारण उत्तर पर्वतीय प्रदेश की उत्पत्ति हुई थी। उत्तर पर्वतीय प्रदेश के गर्भ में आग्नेय चट्टानों तथा ऊपरी भाग में अवसादी चट्टानें पाई जाती हैं। आंतरिक भाग में पाई जाने वाली आग्नेय चट्टानें उत्तर पर्वतीय प्रदेश के बैकबोन के रूप में कार्य करती हैं। ये लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ पर्वत है। यदि ध्रुवों को छोड़ दिया जाए तो सर्वाधिक हिम यानी बर्फ उत्तर पर्वतीय प्रदेश में ही पाई जाती है। उत्तर पर्वतीय प्रदेश को तीन भागों में बांटा गया है, ट्रांस हिमालय, हिमालय और पूर्वांचल हिमालय। अब बात करते हैं ट्रांस हिमालयन के बारे में। आप इस पिक्चर में ध्यान से देखिएगा, हिमालय के पार फैली हुई श्रेणियों को ट्रांस हिमालय कहा जाता है, जिसमें काराकोरम, लद्दाख, कैलाश और जास्कर श्रेणियां शामिल हैं। अब इस पिक्चर में आप ध्यान से देखिए, ये है काराकोरम रेंज, ये है लद्दाख, ये है जास्कर और ये है kailash range. ट्रांस हिमालय की सबसे उत्तरी श्रेणी काराकोरम है, जिस पर भारत, पाक और चाइना तीनों देशों की सीमाएं आकर मिलती हैं। इसी श्रेणी पर भारत की सबसे ऊंची चोटी के टू, जिसकी ऊंचाई 8611 किलोमीटर है, कश्मीर में स्थित विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। काराकोरम श्रेणी के दक्षिण पूर्वी भाग में फैली श्रेणी को लद्दाख श्रेणी कहते हैं, जैसा कि इस पिक्चर में आप देख पा रहे हैं। इसी श्रेणी में भारत का सबसे ऊंचा पठार लद्दाख का पठार स्थित है और लद्दाख में ही भारत का न्यूनतम तापमान वाला स्थान द्रास, जो लेह के निकट इसी श्रेणी में स्थित है। लद्दाख श्रेणी के दक्षिणी भाग में फैला कैलाश श्रेणी का विस्तार है। इसी श्रेणी का सर्वाधिक विस्तार तिब्बत में है। इसी श्रेणी में तिब्बत में मानसरोवर झील है। और ट्रांस हिमालय की सबसे दक्षिणी और लंबी श्रेणी जास्कर श्रेणी है।
अब बात करते हैं हिमालय के बारे में। यह विश्व की सबसे नवीन, वलित या मोड़दार पर्वत श्रेणी है, जिसका विस्तार सिंधु नदी के मोड़ से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी के मोड़ तक या नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा चोटी तक 2400 किलोमीटर की लंबाई में है, जिसकी औसत चौड़ाई 250 से 400 किलोमीटर और औसत ऊंचाई 6000 मीटर तक है। हिमालय की वृद्धि दर 5 सेंटीमीटर प्रति वर्ष है, जिसका मुख्य कारण प्लेटों का अभिसरण, जो कठोर भूखंडों का एक दूसरे की ओर खिसकाव है। हिमालय की आकृति चापाकार या हेयर पिन की तरह है। इसका अवतल ढाल चाइना की ओर तथा उत्तल ढाल भारत की ओर है। ये इंडो सांगपो सच्चर जोन के द्वारा ट्रांस हिमालय से तथा हिमालय फ्रंट फॉल्ट एचएफएफ द्वारा विशाल हिमालय से अलग होता है। हिमालय में मुख्य रूप से तीन श्रेणियां हैं। पहला है महान या वृहद हिमालय, दूसरा है लघु या मध्य हिमालय, तीसरा है शिवालिक। अब बात करते हैं महान या वृहद हिमालय के बारे में। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, यह हिमालय की श्रेणियों में सबसे लंबी, सबसे ऊंची और सबसे पुरानी श्रेणी है। इसकी उत्पत्ति इयोसीन काल से ओलिगोसीन काल के मध्य में हुई थी। इसकी औसत ऊंचाई 6000 मीटर है। इसी हिमालय में विश्व की उच्चतम चोटियां उपस्थित हैं, जैसे एवरेस्ट, कंचनजंगा, मकालू, अन्नपूर्णा और धौलागिरी यहीं स्थित है। और अब लघु या मध्य हिमालय के बारे में बात करते हैं। यह पीर पंजाल, धौलाधर, कुमायूं और महाभारत श्रेणियों से मिलकर बना हुआ है। जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, इस हिमालय की उत्पत्ति ओलिगोसीन से मायोसीन काल के मध्य में हुई है। इसकी औसत ऊंचाई 4500 मीटर है। इस हिमालय की श्रेणियों की ढाल पर छोटे-छोटे घास के मैदान पाए जाते हैं, जिसे जम्मू कश्मीर में मर्ग जैसे सोनमर्ग, गुलमर्ग तथा उत्तराखंड में बुग्याल, पयार कहा जाता है। इसी हिमालय में भारत के प्रमुख हिल स्टेशन नैनीताल, अल्मोड़ा, रानीखेत, दार्जिलिंग आदि स्थित हैं। अब बात करते हैं शिवालिक श्रेणी के बारे में। यह हिमालय की श्रेणियों में सबसे नवीन और सबसे छोटी श्रेणियां हैं, जिसकी उत्पत्ति मायोसीन से प्लायोसीन काल के मध्य में हुई है। इसकी औसत ऊंचाई 1500 मीटर है। इस हिमालय को उत्तराखंड के पश्चिमी भाग में दून घाटी तथा पूर्वी भाग में द्वार कहा जाता है। अब बात करते हैं पूर्वांचल हिमालय के बारे में। भारत के पूर्वी भाग में फैली हुई श्रेणियों को पूर्वांचल हिमालय कहा जाता है, जिसका विस्तार उत्तर में नामचा बरवा चोटी से लेकर दक्षिण में अंडमान निकोबार द्वीप तक फैला हुआ है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह इस हिमालय के अपनति के भाग हैं। ये कई छोटे-छोटे श्रेणियों में बटी हैं। इसकी एक मुख्य श्रेणी आराकान योमा भारत एवं म्यांमार देश की सीमा बनाती है।
तो चैप्टर 2 के पहले पार्ट में भारत के भौतिक प्रदेश में हिमालय के बारे में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.